दोस्तों नमस्कार मैं आपका मनोस्तिवारी सांसर दिल्ली बीजेवी प्रदेश का अद्यक्ष और मैं इस समय थोड़ा दुख में आपको ये वीडियो बना रहा हूँ मैं परिशानी में वीडियो बना रहा हूँ और मेरी परिशानी इस समय की है जो साहीन बाग में कुछ लोग CAA के विरोध में सडकों पर परदर्शन कर रहे हैं सडक बंध है जिसके कारण दिल्ली के लाखों लोगों को 20-25 मिनट के यात्रा को दोड़ाई घंटे में पूरा करना पड़ रहा है और उन लोगों को भी जो वहाँ धरने पर बैटे हैं उनको एक भरम में डाला गया है मैं साहीन बाग में उस धरने में बैठे हुए या जो लोग भी वहाँ बैठते हैं भाई बेहन आप सभी को मैं मनोश्तिवारी यह बताना चाहता हूँ कि CAA के जिस विरोध के कारण आप बैठे हैं CAA के अंदर हमारे भारत के किसी भी हिंदू, मुसल्मान, सिख, हिसाई, किसी के लिए कोई ऐसी बात ही नहीं है, कोई बात ही नहीं है, यह तो सिर्फ 2014 तक कुछ लोग जो पाकिस्तान से और बंगलादेश, अबगारिस्तान से आए, उन लोगों को नागरिक्ता देने का एक कानून बना है, किसी की नागरिक्ता चिनने का नहीं और कुछ लोग CAA के साथ ना, NRC जोड के डरा रहे हैं आप सबों को, NRC तो देश में अभी है ही नहीं, फिर कौन है यह जो आपको भड़का रहा है, प्लीज, आप इन सड़कों को खाली करिए, मैं मनोस्तिवारी आपसे निवेदन करता हूँ, लाखों लोगों को होने वा अब काईदे से तो यहां अर्विंद केजरिवाल जी को आपकर के आपसे प्रार्थना करना चाहिए था, लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी को अगर किसी का 20 मिनट का समय धाई घंटे में यात्रा में जा रहा है तो तो इंज्वाइ करेंगे, उन तो खुशी होगी अर्व कैसे होता है, ना उनको यह पता है कि सणकों में गड़े कैसे हो जा रहे हैं, ना उनको यह पता है कि पानी कैसे गंदा हो जा रहे हैं, उनको कुछ नहीं पता, इसलिए उनको यह भी नहीं पता है, या कि शाहिंद बाग में लोग जो बैठे हो क्यों बैठे हैं, लेकिन मैं सुन रहा हूँ नगातार सुन रहा हूँ आज मैंने आपसे प्रार्टना किया है आप प्ली साहिन बाग में जो सड़क पे बैठे हैं अगर आपके कुछ ऐसे इसुज हो तो आप वहां से आओ हम आपसे मिलने के लिए तैयार बैठे मेरे घर आओ किसी प्रतनिदी को भेजो हम हम हजारों मुस्लिम भाईयों को बैठके समझा चुके हैं अपनी घर जाके शांती से बैठे हैं आप आ जाईए नहीं तो आप उस जगह को खाली कर दीजिए ताकि दिल्ली के अन्य नागलिकों को यस्विधा ना हो और पुलिस से भी हम निविदन करेंगे कि आप लोगों उनको जितना मज़ा लोगों को परिशान करने में आता हूं निदान में नहीं आता उनको प्लीज हमारी बात को समझे भरम में मत आईए इस ट्राफिक जाम को हटाईए मैं आपको बाद में धन्यवाद करने आओगा